नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे चीन की। चीन एक तरफ दावा करता है कि वह भारत के साथ सभी सीमा विवाद को सुलझाने के लिए लगातार काम कर रहा है। दूसरी ओर राष्ट्रपति Xi Jingping की अगुवाई में बीजिंग अपनी सेना को मजबूत करने में लगा है। नई दिल्ली में पिछले हफ्ते की जी ट्वेंटी बैठक के मौके पर भारत और चीन के बीच प्रदर्शित कूटनीतिक मेलजोल के बावजूद ऐसा लगता है कि पड़ोसी देश ने फिर से Galwan घाटी में हुई हिंसा जैसी घटना को दोहराने के लिए अपनी नापाक तैयारी शुरू कर दी है। हालांकि चीन विवादों को निपटाने के लिए वार्ता करने के साथ ही सीमा विवाद पर सुलह को लेकर सकारात्मक रवैया दिख रहा है, लेकिन वह 2020 के घातक Galwan संघर्ष के दौरान इस्तेमाल किए गए हाथ से लड़ने वाले हथियारों को खरीदने में व्यस्त है। इस बात का खुलासा एक मीडिया रिपोर्ट में किया गया है। विशेषज्ञों को इस बात की आशंका है कि इन हथियारों का इस्तेमाल विवादित वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारतीय सैनिकों के खिलाफ किया जा सकता है। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए कहते हैं इसे, ने 2020 की Galwan घाटी झड़प में इस्तेमाल किए गए कोल्ड वेपन्स की कैटेगरी से संबंधित नुकीले छड़ी जैसे दिखने वाले हथियार खरीदे हैं। बता दें, उस झड़प में 20 भारतीय सैनिकों की जान चली गई थी। झड़प के कारण चीन के साथ सैन्य गतिरोध के हालात बने और पीछे हटने की प्रक्रिया पर दोनों पक्षों में कई दौर की बातचीत भी हो चुकी है। इस हथियार को संयुक्त छड़ी बोलते हैं, जिसे स्पाइक्स और धारदार किनारों से जोड़कर युद्ध के लिए तैयार किया गया है। इसी महीने चीनी विदेश मंत्री किन गैंग ने अपने भारतीय समकक्ष एस जयशंकर से कहा था कि भारत और चीन को द्विपक्षीय संबंधों में सीमा मुद्दे को उचित स्थान पर रखना चाहिए और सीमाओं पर स्थिति को सामान्यीकृत प्रबंधन के तहत जल्द से जल्द करने की या जल्द से जल्द ठीक करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए, यूनाइटेड एफर्ट्स। चीनी सेना ने इस साल जनवरी में नुकीले हथियार खरीदने के लिए टेंडर दिया था और एक माह बाद इसकी खरीदारी भी हो गई। ये नुकीले हथियार भारत और चीन के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा पर बेहद खास बन गए हैं। कुछ रिपोर्टों के अनुसार तियानजिन में पीपुल्स आर्म्ड पुलिस ने अतीत में इन नुकीले छड़ियों का इस्तेमाल गश्त के दौरान अपराधियों से निपटने के लिए किया है। पीएलए के जवानों को युद्ध में नुकीले हथियारों को इस्तेमाल करने के लिए भी प्रशिक्षित किया गया, ट्रेंड किया गया। एक अन्य रिपोर्ट में बताया गया है कि पीएलए ने 2600 ऐसे नुकीले हथियार खरीदने का ऑर्डर दिया था। ऐसे में चीन के मंसूबों को समझकर भारत को पहले ही सचेत यानी कि सचेत अलर्ट हो जाना चाहिए। जी हाँ, क्योंकि चीनी है, लाल ड्रैगन है, कभी विश्वास नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसकी सोच में विस्तारवाद है। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।